हेलो गाइस, नमस्ते। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल Rajani Ogre Official में। आज मैं बना रही हूँ कटोरी केक। तो चलिए चलते हैं किचन की ओर।
मैं बिस्किट का केक बना रही हूँ तो उसके लिए मैं चॉकलेट फ्लेवर का बिस्किट ली हूँ। बिस्किट के पैकेट को फाड़ के सभी बिस्किट को निकाल लेना है। इस तरीके से सभी पैकेट को फाड़ कर निकाल लेना है और एक बर्तन में ले लेना है। सभी बिस्किट को निकाल लेने के बाद बिस्किट के अंदर में जो क्रीम रहता है उसको एक एक करके निकाल लेंगे। इस तरीके से सभी को निकाल लेना है। बिस्किट के क्रीम को निकाल लेने के बाद हमें शक्कर को ग्राइंडर जार में पीस लेंगे। मैं ज़्यादा शक्कर यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि हमारा बिस्किट जो है ऑलरेडी बहुत ज़्यादा मीठा है। तो थोड़ा सा शक्कर लेना है। यहाँ पर बहुत ही थोड़ा मैं शक्कर ली हूँ, उसे ग्राइंडर जार में पीस रही हूँ। हमारा शक्कर देखिए तैयार हो गया। इस तरीके से पीस कर तैयार कर लेना है और एक बर्तन में निकाल लेना है। अब बिस्किट को भी तो पीसना है, तो बिस्किट को मैं एक एक करके ग्राइंडर जार में डाल रही हूँ और उसे भी बारीक पीस कर तैयार कर लेना है। ग्राइंडर जार में पीस कर तैयार कर लेंगे। हमारा बिस्किट भी अब तैयार है। अब जो हमने शक्कर पीस कर तैयार किए थे उसको इसमें डाल लेना है, थोड़ा थोड़ा करके डाल लेना है। आप ज़्यादा मीठा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा शक्कर डाल सकते हैं। आपको जैसा अच्छा लगे, जितना मीठा खाते हैं उतना। और थोड़ा सा ईनो डालकर अच्छे से इन सभी को मिक्स कर लेना है। सभी को मिक्स कर लेने के बाद दूध थोड़ा थोड़ा दूध डालकर अच्छे से इसका पेस्ट तैयार कर लेना है। एक साथ सभी दूध को नहीं डालना है, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे ताकि हमारा पेस्ट ख़राब ना हो, मतलब बिगड़े ना। तो इस तरीके से थोड़ा थोड़ा करके अच्छे से मिक्स करके बिस्किट केक का पेस्ट तैयार कर लेंगे। थोड़ा सा ना तो ज़्यादा गाढ़ा करना है ना ही ढीला, इस तरीके से पेस्ट को तैयार कर लेना है। अब कटोरी में तेल डालकर अच्छे से ग्रीस कर लेना है। यदि आप तेल नहीं डालते हैं तो आप बटर पेपर यूज कर सकते हैं, बटर पेपर डाल सकते हैं। मैं यहाँ पर तेल को डालकर ग्रीस कर रही हूँ। इस तरीके से डालकर जो हमने बिस्किट का पेस्ट तैयार किया उसे दो से तीन चम्मच डाल रहे हैं। हाँ, ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि ये केक बहुत फूलता है, बहुत ही सॉफ्ट बनता है हमारा केक। तो मैं यहाँ पर दो दो चम्मच डाल रही हूँ, ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके, ताकि अच्छे से फूल कर तैयार हो जाए हमारा केक। थोड़ा सा अच्छे से दबा लेना है।
बिस्किट को कटोरी को अच्छे से दबा लेने के बाद मैंने कढ़ाई गरम करने के लिए रखी थी। अब इसके ऊपर में अच्छे दिखने के लिए और अच्छे फ्लेवर के लिए मैं ड्राई फ्रूट्स डाल रही हूँ। यहाँ पर टूटी फ्रूटी को एक एक करके डाल लेना है, काजू को, बादाम, किशमिश सभी को अच्छे से ऊपर में डाल लेना है एक एक करके थोड़ा थोड़ा करके, ताकि बहुत ज़्यादा अंदर ना घुसे हमारा ड्राई फ्रूट्स। ड्राई फ्रूट डालने से हमारा केक बहुत ही अच्छा लगता है। देखिए कितना अच्छा लग रहा है। इस तरीके से ड्राई फ्रूट्स को डाल लेना है और केक को बनाना है। अब कढ़ाई गरम करने के लिए रखी हूँ, वहाँ पर स्टैंड रखी हूँ। आग के पास स्टैंड ना हो तो उसकी जगह में आप कटोरी रख सकते हैं। कटोरी के ऊपर में एक प्लेट रखना है, उस कटोरी को अच्छे से ऊपर में रख लेना है। हमारा पानी उबल रहा है, इसे ढक्कन देकर पंद्रह बीस मिनट के लिए पका लेना है। देखिए हमारा केक कितना अच्छा दिख रहा है, कितना फुला फुला लग रहा है। तो मैं इसे चेक करके देख रही हूँ बारीक खिड़की से। देखिए थोड़ा सा चिपक रहा है जैसे लग रहा है। अब इसे मैं पाँच मिनट के लिए और पकने दे रही हूँ, उसके बाद फिर से देखूँगी। हमारा केक अब तैयार हो गया है। इसे दस पंद्रह मिनट के लिए ठंडा होने देना है। केक जब ठंडा हो जाएगा तो कटोरी से केक अपने आप से अलग हो जाएगा। <clears throat> देखिए अलग हो गया है। इसे चाकू की सहायता से देख लेना है और अच्छे से घुमा लेना है। हमारा केक अब निकल गया है। इसे प्लेट में से पलट रही हूँ। हमारा केक तैयार है। देखिए कितना सुंदर और बहुत ही सॉफ्ट केक है। बच्चे चॉकलेटी फ्लेवर का केक बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। इस तरीके से बच्चों के लिए आप चॉकलेट फ्लेवर का केक कटोरी में बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा लगता है यह केक। तो मेरा ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you for watching.